कि आप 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 देखे रहें अपना मैंट तो आज की जो वीडियो वह काफी जादा जबरदस वाली होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने आपको काफी हद तक बचा सकता है आपके पास एक एक एविडेंस रहता है कि आपकी गलती नहीं है तो फिलाल के आज जिस डैश कैम के बारे में बात करने वाले हैं वो रहने वाला है शाओमी की तरफ से या फिर पर एमाई जो भी आप कहलो और माई की दर्फ से रहने वाला है जो कि है 70MAI डैश कैम प्रो जिसका कि मैं आज रिव्यू करने वाला हूं इसका इंस्टालेशन प्रोसेस दिखाऊंगा इसकी फोटेज दिखाऊंगा कि दिन के टाइम में रात की टाइम में कैसी फोटेज आ सबस्क्राइब का बटन दबाना न भूलें सबस्क्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेयल आइकन को भी दबादें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पांचे तो चलिय देखते हैं मेंटास्टिक की एक और नई वीडियो तो यह आगया है शाओमी डैश कैम का बॉख्स हमारे हाथ में और इसी के साथ साथ चलिए इसको फटाफट से open कर लेते हैं और इसको open करने के बाद सबसे पहले आपकी नजर यहां पे जाती है में डैश केम यूनिट पे और में डैश कैम यूनिट फिलाल जिलिए इसको जो ह ole Felix के थी था को पर से यह को बीगिए यहां पे यहां पे आपको एक राफ को उसनी की बहुत है और साथ यहां पे आपको एक वारीậy एज़िचे ले सकते हैं अब बात करनें वाई यहां पर यूएज्य की Gobierno तुछ यूसबी वाला केबल में जाता है जिसकी यहां पर 3.5 मीटर्स की है जो कि मतलब सुफिशेंट इनफ है इन सब चीजों को साइड में रख देते हैं और यहां पर अपने में डैश केम यूनिट को देखते हैं तो चलिए बात करते हैं इस में डैश काम यूनिट की तो स इसका मतलब है कि यह रिकॉर्डिंग शुरू कर दिया है इसने और यहां पर देखोगे तो यहां पर आपको चार फिसकल बटन के साथ नहीं आता है यह चार फिसकल बटन के साथ आता है जो कि आप ड्राइब करते टाइम अगर इसको यूज करना चाहो तो वह बहुत ही देख सकते हो कुछ इस टाइब का आता है डिजाइन अवाड 2019 इसको मिला हुआ है और यह रहा इसका नाम कि साथ साथ बात करते हैं इसकी क्वालिटी की तो देखो वह यह यह जो है वह सुपर हाई रिजूशन है मतलब इसकी जो रिजूशन क्वालिटी है वह टेन एटीप से उपर की है और इसके साथ साथ 1944 पिक्सल तक जो है इसकी क्वालिटी एक्स्टेंड हो जाती है और तो यह जो लेंस आप देख रहे हो यह लगा है सोनी IMX 335 सेंसर जो की 140 डिग्री का एक वाइड एंगल लेंस है जिससे की मतलब कमाल की फूटिज आती है और 5 मेगा पिक् कर रहे हो तो यह तीन-3-3 मिनट 1-2 मिनट की अलग लेंग रिकॉर्डिंग करेगा जैसी आप सेटिंग इसमें चूज करोगे उसी के साथ-साथ इसमें आपको जी सेंसर भी मिल जाता है मतलब जैसे इसको जटका वगरा मिलता है जटका वगरा लगता है वैसी इमर्जेंसी जो है रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देता है और वह रिकॉर्डिंग सारी इमर्जेंसी फोल्डर में जाती है अब इसी के साथ-साथ यहां पे आपको वग्स कमांट का भी फीचर में आपको एक सेंपल देखाता हूं जैसे कि मैं कहता हूं इस टैम जैसे ऑन स्क्रीन तो ओ रिकॉर्ड कंप्लीट होने के बताते हैं कि आप जैसे मैं कहता हूं कि एक पिक्चर तो साथ साथ इसमें पार्किंग सर्वेलियंस का भी मोड आता है मतलब आगर आपकी गाड़ी पार्किंग में खड़ी है तो वहां पे जो है यह अपने आप सेंस करेगा कि कोई मुवमेंट होरी है कैमरे के लेंज के सामने तो अपने आप रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा या फिर जी सीनसर अगर चारो बटन की बात करते हैं तो यहां पर जो पहला बटन है जो कि आप देख रहो है यह औढ़ीव म्यूट करने के लिए आया तो यहां पर इस बटन को दबा के आप और जो है उसको डिसेबल या इनेबल कर सकते हो यहां पर एक बार दबाया तो देखिए और डिसेबल होगी अफिलाल के लिए मैं तो रिकमेंट करूँ कि आप हमेशा ऑन ही रखें ऑडियो भी रिकॉर्ड करें और यह जो बटन आ एकसेस कर सकते हो और जैसे आप गैलरी एकसेस करोगे उस ताइम जो है रिकॉर्डिंग ओफ हो जाएगी यहां पर ब्लू कलर की लाइट जो है देख सकते हो अब इसी के साथ-साथ यहां पर नॉर्मल एमर्जेंसी और फोटो यह तीन अलग-अलग फोल्डर से जिनको आप इन इरोस की मदद से लेफ्ट-राइट कर सकते हो जो इस वाले बटन को परेशल की लेफ्राइट होता रहेगा और इससे ओके करने के लिए और इससे बैक आने के लिए अगर मैं आपको सेटिंग्स का बटन दिखाता हूं तो इस सेटिंग्स पर आप खिलिक करके यहां पर Wifi को • noir kaar सकते हो मतलब वाइफाई जो हटचिपर है इसके ध vegत ब्यास कर सकते हो मैं आपको यहां पर दिखाता हूं तो यहां पर मैंने 70 3k 500 रखी हो इस पर में क्लिक करता हूं जैसे ही मैंने नेट अपना वो तरन ओन कर लेता हूं मेंने पहले सी डिवाइज कर रखा है आप लोगोगी डिवाइज कर लेना विसके साल से जैसे मैं कनेक्ट फे दबाऊंगा तो ये चुनेक्ट होना स्टार्ट कर देगा और जैसे ये चुंट कर देगा और फोड़ा सा टाइम लेगा connect होने में अब यहां पर मैं इसमें okay प्रेस कर देता हूं और आप देख सकते हो जैसे यह connect हो जाता है वैसे ही यहां पर मतलब जो भी इसके तुरू record हो रहा होगा वो इसमें शो करेगा अगर जैसे देखो मैं camera को हिला रहा हूं तो फिर यह इस पर शो करने लगता अब देखो मैं जैसे इसकी फोटो इसको दिखाऊंगा तो यह जो है recording शुरू कर देता है अब इसी के साथ साथ यहां पर आप जैसा मैंने बताया था 70 MI की branding यहां पर आपको देखने को मिल रही है प्लस left side में आपको date और time mention होगा और यहां पर आप नीचे टेक फोटो इससे भी कीच सकते हो यहां पर album पर क्लिक करके आप जितनी भी album है मतलब उसमें जो भी recording है उसको डाउनलोड वगयरा कर सकते हो यहां पर जैसे आप देख सकते हो कि चार फोल्डर अपने आप बन के आ रखते हैं जिसमें की अलगलग फोल्डर में अलगलग टाइप की वीडियो जो है रिकॉर्ड हो जाती है इवेंट में आपको इमर्जेंसी वीडियो मिलेंगी यहां पर फोटो आप जो की चोगे पार्किंग मोड प्लस नॉर्मल में जो रिकॉर्डिंग होती रखती है गर यहां पर मैं आपको देखाता हूसों इसमें सेंसिटेंग जाके यह जो आप सेंसिटीविटी देख रहे हो यहां पर मैंने मैंने यहां पर कर ने लगा हो यह करने के लिए है फिलाल के लिए मैं तो नहीं करूंगा क्योंकि एस्टी काड जो है वो मैंने क्लास 10 का डाल रखा है यहां पर यूज किया 32 जी वी का यहां पर यहां पर यहां पर कर सकते हैं तो वह आप सेट कर सकते हो एक मिनट दो मिनट तीन मिनट वह आपके उपर करता है इसके बाद आजाते हैं नीचे तो स्पीकर की वॉलियूम आप सेट कर सकते हो हैं जैसा आप चाहूं मैंने पर आप यह जाता है और गाड़ी से के सामने से कोई मुवमेंट होती है तो अब ADAS जो सिस्टम है वो कहलाता है हमारा एडवांस्ट ड्राइवर एसिस्टेंस सिस्टम जो कि यार GPS जब यहां पे आप लगाओगे ना तभी इनेबल होगा अब यह तो है नहीं इसमें GPS देखिए दिखाएगा GPS मॉडियूल नौट डिटेक्टेट अब जैसे GPS मॉडियूल यहां पर लगाओगे तो आपको कुछ फीचर्स एक्ष्टर मिल जाते हैं जैसे कि इसमें जो है आपकी कार की स्पीड वगरा दिखाएगा और साथी साथ सामने कार चल रही होगी वह अगर पास ज्यादा आ जाती तो एलर्ट वगरा देता रिकॉर्डिंग शुरू कर देता है तो इसी के साथ साथ आप चलते कार में और दिखाते हैं आपको इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस तो डैश के बॉक्स के अंदर आप लोग ने देखा कि क्या क्या आपको देखने को मिल जाता है उसी के साथ साथ मैं आप आपको इस चेक कर सकते हो कि इस यहां पर आपको ।ो यहां फिर आपको धाइस को मिल रहा होगा यहां जोंकी के चलते हैं कर देखाते हैं कि कि तरीख से ट्रीकर रखा है और इंच्यलेशन पार्टियर योची ceux-स अbas मतलब नीतली हम लोग जो है वायरिंग को चुपा सकते हैंगे मेन काम जो होते हैं वायर को छुपाना जितने अच्छे से नीतली जो है छुपे होंगे उतना nooit बहुतना प्लπά को आ है तो आगे हम लोग अपनी कार के अंदर आप देख सकते हो कि यहां पर मैंने इसको थोड़ा सा साइड कर देता हूं यहां पर मैंने अपने डैश केम का जो है इंस्टॉलिशन कर रखा है इसका प्रोसेट मैं आपको दिखाऊंगा क्योंकि तीन महीने पहले ही मैंने इसको खरी करेंगे पहले मैं आपको बता दूब कि इसको इंस्टॉल करने के लिए यहां पर दो में चीज़ होगी आपको जरूर पड़ेगी जो कि पहली चीज है यह आप देख सकते हो यहां पर इलेक्ट्रो स्टैटिक स्टिकर जो है जो कि आपको अपनी विंशील पर प्लेस करना ह होगा ठीक है और उसके अलावा दूसरी चीज जो देख रहे हो रहने वाला है यह तूल की मदद से आर देखो करना ही है कि यह तूल जो है वायर हाइड करने में बहुत ही ज्यादा यूसफुल है यहां पर देख सकते हो कि मैंने इसको इसको निकाल देता हूं यह जो तो Micro-USB Cable है इसको एसे मैं आराम से निकाले को अब यहां पर देखो मैने इसको जब्रस्ति लगवाया था और क्यूंकि इसका मेन वीजन यह है क्योंकि अगर मैं यहां पर सेंटर मैं यार कैसे लगा सकता था सेंटर में यहां पर और इसके उपर ही मेरे को पेस्ट करना प चाल उसाक को नचेवां इसको कभी कभी निकाल corporate यहां पर इससलिए इसको लगा नहीं और यहां पर पेस्कर है यार इस से फुटेज काफी अच्छी आया जाती ही और य ár जो है मैं बाहर के नजारे जो है record करता हुद कि यह बार ऐसा होता है कि हमेशा फो निकाल नी सकते और यह डैश कैम जो है वीडियो को record करता रहता है और आगर यहां पर यहां पर देखो तो वायर वैने हटा दिया है अब इसके बाद बात करते हैं यार मैंने कैसे इसको रख देते हैं फिलाल के लिए साइड में तो यहां पर मैं सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा कि यहां पर मैंने इलेक्ट्र स्टीकर लगा रखा जो की दो पैकेज में आते हैं मतलब इस बॉक्स के साथ अंदर दो इस टाइब को मिल जाते हैं अब यहां पर करना कि आपको कुछ इस स्क्रीन लगाता है आपको यहां पर कोकुछ आपको यह शक्रींड से चिपका देना है और यह तो आप्न को और अंदर ये जो आपको रेक्टेंगल शेप देखो यह आप कोशिच करना कि जो है सीधा ही रहे क्योंकि इसी पर आपको यह वाला जो माउंट है ना यहां यहीं पर आपको लगाना होगा अब मैं बात करता हूं एक स्टिकर जो था वो मैंने लगा रिया था इस वायर को करत जो है वो हीड रेजिस्टेंस वाला जो एडेसेव होता है और श्टिकर चुडाते हैं यहां पर आपको एकदम सेंटर में अलाइन करते हूं पेस्ट कर देना है और यहां से बिल्कुल भी नहीं लगा मतलब बहुत ज़्यादा मजबूत है और यह जो इलेक्ट्रो स्टाट टाइप के लगे होते हैं यह डॉट्स भी छुट जाएंगे तो आप मतलब कोशिश यही करो कि आप इस स्टिकर यानि की इलेक्ट्रो स्टाटिक स्टिकर को जरूर से अपलाई करो यह लग जाता है और तीन महीनों से मैं इस्तमाल करा हूँ ऐसा भी नहीं कि यह गिर जाता वाटरपूफ तो नहीं है बट इसकी रिकॉर्डिंग बहुत अच्छी है मतलब वाइड एंगल बहुत ही अल्ट्रा वाइड मातलब 140 डिग्री का एंगल यह कवर करता है और काफी जादा मतलब बढ़िया फुटेज देता है बात करते हैं वाइरिंग की तो यहां पर आप इसको बस इंस्टॉल करते रहना है और देखो अंदर यहां पर गैप होता है वो चला जाता है आसानी से हाथ से भी चला जाता है और ना जाये तो आप इसकी मदद से स्टूल की मदद से अराम से इसको अंदर कर सकते हो अब यहां पे यह सेंटर से मैंने निकाल दी अब यह यहां पर यह डैश केम लगने को तयार हो जाएगा उसको प्लग करना यूएसबी केबल में तो यहां पर मैं अराम से प्लग कर सकता था बट प्रॉब्लम है कि मैं यहां पर आप देख सकते हो कि मेरी एट्मॉस्फेर लाइट लगी हुए तो इस विए से मेरा यह जो स्लॉट की तो मैंने आप जैसा की देख सकते हो कि यहां पर यह जो है वायर जो है वो लटका हुए और बात करें फोन की तो यह जो फोन आप देख रहो है यह सैमसंग का M31S जो कि यह मेरी बहन से मैं मांग के लाए हूँ क्योंकि मेरे पास जो फोन इसकी क्वालिटी में भी अब इ करना कुछ नहीं है मतलब यहां पर अगर मैं आपको दिखा हूँ तो यह जो रबर आप देख रहे हो इसको यार हलका सा उतानना पड़ता है उसका करना कुछ नहीं है मतलब यहां पर अगर मैं आपको दिखाऊंग तो यहां पर यह जो रबisstय इसको आप साणी है से निकाल सकते हो और नीकाल सकते हो और यहांप चलते हैं रियरडोर में ही असली मामला है और यहां पर अगर मैं इस वाली रबर को भी हटा के दो फोर्ड की रब नहीं यार इतनी मतलब कमजोर नहीं होती है इतनी सॉलिड होती है और यहां पर आप देख सकते हो कि यह जो वायर आप देख रहे हो जाता हुआ ठीक है तो यह रहा यह वायर और यह वायर जो है वो डै चार्जिंग सॉकेट उसके अंदर यह मैंने प्लग किया हुआ अब यह जो है आपको इस डैश के साथ ही मिलता है यहां पे डूल यूस बीचार्जिंग है और यहां पर मैंने इसको प्लग कर दिया जिससे जो है डैश कैम मतलब आप देख सकते लगा वहां होगा लेकिन जो वाइरिंग है वो मैंने यहां पकर रखी है अंदर से केबल ले जाते हैं यह मैंने वाइरिंग खुदी किया यार इसमें कोई मतलब बड़ी चीज नहीं है तो यहां पर आपको वाइरिंग अंदर देख रही होगी जो की इस डैश कैम क्या है और यह इसके अंदर से होते है यहां से मैंने निकाले यहां पास सोचोगे इसको मैं यहां पर Message कर देता हूं और इसको प्ले Pay Bar ब्लग कर देना है। जैसे अप प्लग करोगी यह जो आपने अवाज सुनी और यहाँ पे आप ग्री लाइट देख हुँआ हूँ इसको उप्र नीचे यहां पे कर रहा हूं तो उपर नीचे इसको यहां पे अज़स्क कर रहा हूं और यह यहां पर भी लाइव रिकॉर्डिंग आपको शोग करें का यह बाई ऐसा नहीं कि आप अपने घर पर बैटे हो यहां पर एक रेंज होती है तो उसी का अकॉर्डिंग यह आप इसमें देख सकते हो इसे के साथ जाब गरमी भरा दूप वगेरा इतनी कुछ खास है नहीं है तो यहां पर इसकी में रिकॉर्डिंग आपको दिखाऊंगा भी और दिन के ताइम में कैसी रोशनी रहती हुआ तुसी के साथ साथ रात में भी मैं फिर से कार अपनी ड्राइव करने के लिए ले जाऊंगा और वहां पर आपको दिखाऊंगा कि मतलब रात के टाइम में इसका लेंस कैसा परफॉर्म करता है तो फिलाल करें सब चीजों को जरा सेट कर देते हैं अपने हिसाब से और इसके बाद चलते हैं ड्राइव पे और आपको इसकी फूटेज दिखाते हैं और साथ ही साथ इसमें जो इन बिल्ट माइक भी है मतलब इन बिल्ट स्वरी माइक्रोफोन भी है जिससे यह आपकी ऑडियो भी रिकॉर्ड करता है मतलब कार के अंदर क्या हो रहा है सब कुछ यह रिकॉर्ड करता है वीडियो जो है वह बाहर की रिकॉर्ड करेगा और आप लोगों की आवाज यह बज़रा होगा वह सब चीजें के मतलब माइक से ही required हो रही है है और आप कहा पर जा रहाँ हूं को साफ सब्सक्राइब देख सकते हो कि यहां पर आपको कितना क्लियर देखने को मिल रहा हूँ क्योंकि इसमें जो लेंस यूद हुआ है वह सुनी का लूप वीडियो में मतलब रिकॉड़ कर सकते हो साथ ही साथ यहां पर आपको जी इसे सेंसर पर अपने आप अगर मैं आपको देखाऊ हूं तो यहां पर आप वोइस कंट्रूल का और यहां यहां पर आपको कुछ कमांड्स मिल जाती है और पहली कमांड का अगर मैं बताओं अगर आपको कोई इमर्जनसी वीडियो रिकॉर्ड करनी है क्योंकि मतलब जैसे ही इसका मेमरी कार्ड फुल हो जाता है वैसे ही सारी रिकॉर्डिंग जो अपने पुरानी वाली डिलीट होती चलियाती है और नई रिकॉर्डिंग जो है सब्सक्राम में उसके सब्सक्राइब करते में वोग्रोड्फ के एक अच्छा बात करने सरे आपको डिल और यहां सेप्गत अबने、 तो तो यहां वोगलों को कि रेकॉर्ट करना चुरूर ओर यहां को मा Changing पिक्से लिए को साथ यहां पर अब कृता है। कि प्रिशन से अधर कर सकते हों. ट्योंकि फिलाल के लिए मैं इसे और 10ᵉdf पर एमेहिए तो क्वालिटी जो है मतलब सब्वोर्ट नहीं करेगा यार मेरा वीडियो एडिटर तो आपको दिखा ही नहीं पाऊंगा कुछ तो इसलिए मैं यहां पर आपको ना क्लास 10 का मेमरी कार्ड यूज करना क्लास 10 में मतलब यह लगाओ तो ज्यादा अच्छा क्योंकि उससे नीचे गाए सब्वोर्ट नहीं करेगा ना यकिन हो तो भी आप लगा के देख लेना तो खिलाल के लिए और यहां पर मैंने जो इसकी जी सेंसर वाल अच्छा रहेगा और इसकी सेटिंग जो है वह मैं आपको मतलब शो मैंने करी दी कि मैंने क्या कौन कौन सी सेटिंग पर मैं इसको चला रहा हूं वह आपने देखी लिया अपके लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है क्योंकि है मतलब यह समझो डैश कैम से करूंगा और यह चीज मैंने बहुत पहले से सोच रखी थी कि अपनी कार जब भी खरीदूंगा तो इसको जो है मैं जरूर से इस्तमाल करूंगा फिलाल के लिए इसके बाद मैं आपको नाइट का व्यू दिखाने वाला हूं क्योंकि मतलब उसमें भी आपको पता चल अगर बाद करूंगी तो यहां पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको मिलेगी वीडियो में रिकॉर्ड हो जाएगा उसको आप स्लो करके मतलब देख सकते हो वीडियो को तो आपको क्लियरली जो है नंबर्स विस्बल हो जाएंगे बात करते रिफ्लेक्शन वगरा की तो यह करता है जैसा कि आप देख सकते हो कि टाइम हो रहा है यहां पे 634 पीएम और अभी भी मतलब अनेरा उतना कुछ खास तो हुआ नहीं है बट यहां पिस टाइम आप लोग जो है वो डैश कैम की क्वालिटी चेक कर सकते हो कि मतलब यह 5 मेंगा पिक्सल का सोनी का से बट कैसी मुझे कुछ खास reflection लगता नहीं है क्योंकि आप भी अगर मेरी तरह मतलब वीडियो recording करने के थोड़े से शौकीन बंदे हो और अगर आप चाहते हो कि मतलब सामने के नजारे और कार चलती थोड़ी सी recording आप कर पाऊ तो उस condition में मतलब यह आपके बहुत काम आने वाला है आ अगर आते ही आप इसका memory card निकाल के अपना data copy कर लो या फिर आप अपनी mobile की 70MAi की app के थुरू भी इसका data जो है अपने फोन में डाउनलोड कर सकते हो वह आपके ओपर डिपेंड है जिससे आपको सहूलियत मेरे तरीका आपके लिए आसान हो उस तरीके को आप लोग अपन यहां पर कुछ इस टाइप से स्क्रीन जो है वह ओन हो जाती है और इसके के लावा वाइस कमांड वाला फीचर भी आपको इसमें बहुत ही जादा अच्छा लगने वाला है तो यहां पर मैंने रोड की साइट में गाड़ी लगाती है और इसके बाद पार्किंग मोड जो ह कुछ कि दसथे हैं रोड क्रॉस करते हूए बीड देख सकते हो हैज जैसा कि आप लोग Bayan ऑर जो हो चुका एगर आप लोग चाहते हो कि मतलब इससे रिकॉर्डिंग करना है तो यार कार में लगा रहेंगा और इसमें कोई शुक्त की गूंजाईश नहीं है और नंबर फ् तो फिर उतना अच्छा काम यह नहीं करता है और रात में आप देख सकते हो कि कैसा इसका रिस्पॉंस है और इसी के साथ साथ यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि डैश कैम जो है वो मतलब इंडियन कार्समयार लगा ही लगा होना चाहिए क्योंकि ऐसी रोड कंडिशन्स होती है ना कि कभ पतानी कौन कहां से आ जाए और हो सकता हो कभी-कभी आपकी गलती नहीं होती है किसी इंसिडेंस में बट सामने वाला आपके ब्लेम कर सकता है तो आपकी खुद की सेफटी के लिए आपको मतलब खुद को बचाना है अगर तो थोड़ा सा है मतलब डैश कैम पे आप इन्वेस्ट करो मतलब कहीं भी आप उसको घाटे का सौदा नहीं समझोगे क्योंकि यह आप ही की सेफटी के लिए है और इसी के साथ साथ मैंने से बात करते है प्राइजिंग की तो लग बगर चॉसाट सो के आसपास 6400 रूपए यानि 6400 रूपीज के आसपास इसका प्राइस था और थोड़ा कार्डवार या ओफर लगा के मुझे 5700 रूपीज में यह मिल गया था इतने बजट में यह काफी अच्छा डैश कैम है अगर आपका इससे हलका सभी कम बजट है जाट की 4000 के आसपास मुझे कोई बड़ी हा डैश कैम मिल जाए तो आप इसमें जो बिना स्क्रीन वाला आता है वह से लेंडर शेप का थोड़ा सा होगा शाओमी का 70 एम डैश कैम यह प्रो वर्जन इसमें स्क्रीन एव डैश कैम खाली ह के लिए मुझे इसकी क्वालिटी जो है वह ज्यादा अच्छी लगती है लाल के लिए इस वीडियो को एंड करते हैं और अगर वीडियो पसाइं नहीं है तो बिना लाइक शेर कमेंट करें मच जाएगा और लाइक यह तो सब्सक्राइब को बटन दबाना ना भूलिए और को सब्सक्राइब के साथ इस लाइकन को भी दमादीजिएगा ताकि मेरे आने वजी हर वीडियो की न्यूटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तेल देन बाब बाई इन स्टे मेंटास्टिक